ये गाइस गुड मॉनिंग ये वलकुम यौल टू इग्जाम शाला मैं इस सुतन गुपता नाभी और एजुकेटर तो आज का वीडियो आ चुका है सिक्थ दिसेंबर सीरीज चुल रही है और कुस दिनों में मैं पूरे साल का करेंट अपर कवर करूंगा वीडियो शुरू क विडियक 2019 में संशोदन करेगा कौन सा है अजनागरिक्ता अधिनयां 1950 नागरिक्ता अधिनयां Competition 65 नागरिक्ता अधिनयां 1960 और शुकेटर अधिन्यां 1974 इस question का आंसर मैं आपको अगले वीडियो में दूँगा और मैं उम्मीद करता हूं कि कुस question को comment section में जरूर तो चलिए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन रहा आपके सामने ये और क्वेश्चन है इसका सही जवाब क्या होगा देखिए आपने एक मूवी देखी होगी और बहुत ही अच्छी मूवी है उसका नाम है जो कर जी मैं कपूर खांदन वाली मूवी की बात बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ हॉलिवड मूवी है और अभी ये आई भी थी और इनके में इनमें एक वि सब्सक्राइब करें तो इस बात को थोड़ा सा याद रखेगा तो जोकर स्टार है अच्छा इसके अलावा अगर कुछ और बातें बताओं मैं तो इन्होंने एक डॉक्युमेंटरी भी को प्रिड्यूस करी थी ठीक है ये याद रखेगा और इसका नाम था दा अनिमल जो हमारे एक्टर्स हैं ये रिसेंटली अपियर भी हुए थे पेटा का एक बिलबोर्ड है उसमें एड आता है ठीक है डिजिटल आता है तो उसमें आया था और उस बिलबोर्ड का नाम था वी आल आर एनिमल्स ओके तो उसमें भी ये आये थे तो इतना थोड़ा सा याद इस से जादा नहीं पूछेगा जाद से जादा पूछेगा तो कहां से तो ये रेजिदेंस कहां के है तो लौस एंजलिस कैलिफोर्निया यूनाइट नेशन तो अगर इसकी नेशनलिटी पूछ ले तो ये अमेरिकन है ठीक है बस इतना याद रखेगा बांकि विराट को ल करना है और आपके सामने रहा which one is the maximum fine that can be imposed by the government for the misuse of national emblem तो इन में से कौन सा fine है जो कि सबसे जादा है चार लाग दो लाग तीन लाग और पांच लाग बताए इसका सही जवाब क्या होगा तो देखिए इसका सही जवाब है पांच लाग ठीक है तो जो prevention of improper use act है इसको ऐसे बोल सकता हूं है emblem and names act 1950 क्या है emblems and names act 1950 ये restrict करता है improper use of national flag मतलब आप किसी भी तरीके से गलत तरीके से हमारे भारती धोच का अपमान नहीं कर सकते या गलत use नहीं कर सकते ठीक है और उसके लावा the court of arm use by government department जो government use करती है उसके अलावा जो official civils होती है किसकी president की या फिर governor की और उसके अलावा pictorial representation of महात्मा गांदी गांदी जी और उसके अलावा prime minister हमारे प्रधान मंत्री जी का pictorial representation मतलब pictures में उनका गलत तरीके से use नहीं कर सकते और अशोक चकर का ये सब चीजे रहेंगी तो इनका improper use नहीं कर सकते हैं अब इसमें है क्या कितना fine लगेगा ये सारी चीजे आती है तो इसमें जो highest दिया गया है वो 5 लाक रुपे का है ठीक है इतन उसके बारे में तोड़ा analysis भी रखते हैं ऐसा तो नहीं से fact याद करके बैठ गए है clear है चलिए आगे आते हैं अब अगला question है और यह आपके सामने तीसरा question और question शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी बात बोलूँगा देखिए जब आप सभीरे उठते हैं तो सब अपसे पहले ना अपने लिए goal decide करो चोटा सा goal पूरे दिन के लिए आज ही मैं class में बोल रहा था कि आप सिर्फ एक concept सीखिए मत सीखिए 10 concept लेकिन वह ऐसे सीख लीजे कि आप उससे related 500 question भी कर पाएं ठीक है तो यह थोड़ा सा याद रखेगा इससे क्या होता है कि हमारी preparation बहुत सही और balance way में रहती है और हमें problem नहीं होती है तो एक छोटा सा goal बना के करना है और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे ज़रू अपने दोस्तों के साथ share करिएगा Facebook में share करिएगा और support करिए हमारे channel को grow करने में question number 3 है who has been appointed as the CEO of alphabet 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 किस की company है तो देखिए यह Google क की parent company है पहली चीज़ तो अगर आप Google की parent company है तो आपके दिमाग में तीन नाम ही आएंगे अगर आप इंडियन है Larry Page, Sergey Brin and Sundar Pichai Mark Jagarbak Facebook के है तो इनका तो सवाली नहीं होता कि यह CEO होंगे फिलहाल नहीं हो सकते future हो जाए एक अलग बात है तो इसका जो सही जवाब है वह सु यह कौन है तो यह Google के मालिक है इन्होंने ही Google को found किया था बात समझ में आ गई अचा एक छोटा सा question मैं आपसे पूस्ता हूँ जब Google की बात ही आ गई है तो भारत का पहला station कौन सा था जहां पे Wi-Fi फ्री हुआ था मैं question repeat कर रहा हूँ भारत का पहला station कौन सा था railway station जहां पे Wi-Fi फ्री हुआ था comment section में comment जरूर करिएगा और जितना लिख सकते उसके बारे में लिखिएगा चलि हम आगे आते हैं और यह रहा हमारे सामने fourth question और question रहा इंडिया and ADB signed a 206 million loan agreement to strengthen urban service and wages state भारत और ADB ने किस राज्जी में शहरी सिवाओं को मजबूत करने के लिए 206 million dollar को समझोता हस्ताचार किये है चार option आपके सामने आंदरप्रदेश, तमिल नाडू, तेलांगना और असाम मैं उमीद करता हूँ आपको question समझ में आ गया होगा और इसका सही जवाब जो है वो है तमिल नाडू ठीक है अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें तो कही ना कहीं ADB से इससाल इंडियन गवर्मेंट ने काफी लोन लिया है, state government के लिए भी काफी काम किया जा रहा है जैसे महरास्टर से लिया गया, महरास्टर ने लिया था, ठीक है, फार्मर्स वगेरा के लिए, तो ADB काफी ज़्यादा लोन दे रही है, इन बातों को थोड़ा सा ध्यान दीजेगा, तो कहीं न कहीं यह important हो जाता है कि आप इन पे नजरे रखें इन questions पर, ठीक है, अज़ा य और इसका जो formation है, वो formation एक नवबर 1956 को हुआ था, चलिए, मैं उम्मीद करता हूँ समझ भागा आगा होगा, चलिए, पाच्वा कोशन में आते हैं, और ये रहा हमारे सामने, पाच्वा कोशन, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बताइए, हैदराबाद, डेली, मुंबई और चेंड़ी, तो देखिए, इसका सही जवाब है, चेंड़ी, अब इसका जवाब की बारे मैं थोड़ा सा बता दू, तो इसका जो formation हुआ था, वो हुआ था 2003 में, ठीक है, और ये एक highest civilian award है, that go the extra mile to make India a better nation, तो basically ये उन लोगों को दिया जाता है, जहां पे, जो लोग थोड़ा आगे बढ़के काम करते हैं, भारत को एक अच्छा रास्टर बनाने में, ठीक है, उसको उनको दिया जाता है, जिनके efforts रहते हैं, efforts कहां पे होने चीए, वो efforts digital में हो सकते हैं, financial inclusion में हो सकत हैं, ठीक है, तो जो भी लोग इस तरीके से काम करते हैं, उनको इस coach award दिया जाता है, यहां तक बात समझ में आ गई, चली, तो basically अगर मैं इसके में बात करूँ, तो इसमें excellence भी देखी जा सकती है, कि जो technology excellence जो रखते हैं, जो management पे, level पे काम कर सकते हैं, corporate leadership में, जो जिनका बहुत अच्छा योगदान रहता है, यह corporate governance में, जिनका योगदान रहता है, उन सब को यह award मिल सकता है, ठीक है, तो इतनी information, I guess, इसके लिए sufficient रहेगी, क्यों दिया जाता है, बाकी पहली बार यह 2003 में दिया गया था, चलिए, हम आगे आते हैं, और आज का question रहाद छटवा इस रो इस टू लॉंच था, शार्प आइड सर्विलांस सेटलेट विट सिंथेटिक अपेचर रडार, तो यह नाम क्या है, इसका बताएए, क्या नाम होगा, रिसेट 2B-R, रिसेट 2B-R1, रिसेट 2B-R1A, और रिसेट 2B-R1C, इसका सही जवाब है, बी, रिसेट 2B-R1, ठीक है, यह रडार, इमेजिंग सेटलेट 2 होगी, इसको याद रखिएगा, बस इतनी इन्फोर्मिशन इसके लिए सफी से, इंटे, चलिए हम आगया आते हैं, और सात्मा कोश्चन रहा आपके सामने, यह, मौरिश्यस के राष्टपती के रूप में किसे चुना गया है, तो इसका सही जवाब है, वो इसके ऑप्शन से देख सकते हैं, प्रितविराज सिंग रूपम, अमीना गुरी फकीम, प्रवींद जगननात, और नवीन राम गुलाम, बताएए, इसका सही जवाब है, प्रवीन जगननात, ठीक है, तो इसको जगननात भी गोल सकते हैं, काई बार ऐसा हो जाता है, ठीक है, तो यह थोड़ा सा याद रखिएगा, चलिए, वाइद अभी इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं, तो जो मौरीश के लाउमेकर हैं, उन्होंने क्या किया है, उन्होंने सिलेक्ट किया है, प्रितविराज सिंग रूपम, इसका सही जवाब क्या है, प्रितविराज सिंग रूपम, याद रखिएगा, चलिए, थोड़ा मौरीश के बारे में जान लेते हैं, तो पोर्ट लुईस, यहां की कैपिटल का नाम है, ठीक है, और यह जानी जाती है, फ्रेंच कॉलोनियल आर्किटेक्शर के नाम से भी, और यह 19th century में Champs the Mars Horse Racing Track के लिए भी जानी जाती है, तो यह दो चीज़े यह आतर कीगा, चलिए हम आगे question में आते हैं, और आठवा question आपके सामने रहा, यह, अब चाईना काफी ज़दा news में है, तो इसको भी देख लेते है, विच कंट्री रिसेंट्ली इनागुरेटेड power of Siberia cross border gas pipeline along with Russia, तो इसका सही जवाब है China, तो चाईना ने रिसेंट्ली इनागुरेट किया है power of Siberia, अब Siberia नाम ही लग गया है, तो आपकोर तुम समझ जाओगे कि यह रशिया से है, ठीक है ना, तो यह रशिया के साथ किया है, यह जो pipeline है, यह चाईना और रशिया को मदद करेगी किस में coal को हटा कर, ठीक है, जिससे क्या होगा, नेचरल गैस को लोग यूज कर पाएंगे, ठीक है, और यह जो pipeline है, यह symbol है energy का, इसके लिए, और इसको अब कर सकते है, energy symbol integration in Eurasia, as a major partner of Russia and China, तो कहीं ना कहीं होते हैं, दोस्ती का हो गया है, कि दो लोग, दो नेशन आपस में हाथ मिला रहे है, चलिए, नेक्स्ट है, नौवा question आपके सामने रहा ये, और ये question important हो सकता है, विकोज काफी question ऐसे आ जाते है, static में, who is the director of special protection group, तो इसका सही जवाब क्या होगा, special protection group, इसे SPG के नाम से भी जाना जाता है, अमिशा जी का statement भी आया है, इसके मामल अगर मैं बात करों, special protection group का, तो special protection group was formed in 1988, 1988 में किया गया था, by an act of the parliament of India, तो ये act है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखियेगा, और इसका headquarter का है, इसका headquarter है, निउ डेली में, ठीक है, चलिए, और ये क्या करते हैं, तो basically ये special force provide करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साब की security में, और फॉर्मा प्राइम मिनिस्टर की security में भी, ठीक है, चलिए, उसके बाद हम आते हैं, आज की आखरी सवाल में, और आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन ठीक है, जानने को काफी कुछ मिल रहा है, और ये रहा आपके लिए दस्वा question, which railway station was recently certified as the first east right station in country by FSSAI, तो कौन सा station है, FSSAI दौरा हाल ही में पहल, देश का पहला, इसका पहला, इसका सही जवाब है, Mumbai Central, ये वाइफाई के लिए भी था, मैंने आप सूपर एक question भी पूछा था, ठीक है, तो जो हमारी Food Safety Standard Authority of India है, इसकी full form है, FSSAI की, क्या है full form, Food Safety Standard Authority of India, ओके, अब यहाँ पर बात क्या है, मतलब किसलिए दिया गया है, Eat Right Station है क्या, तो देखिए, यहाँ पर इन चीजों को देखा जा रहा है, कि जो station है, वहाँ पर healthy food मिल रहा है, कि नहीं, hygiene है, कि नहीं, drinking water facility, food waste management, मतलब खाना वाना जो बरबाद हो रहा है, उन सब का management देखके दिया गया है, ठीक है, चल initiative है, FSS AI का, जो कि 2018 को लाया गया था, ठीक है, तो यह याद रखिएगा, बस इतनी information इसके लिए sufficient होगी, और मैं आशा करता हूँ, कि आज के वीडियो में आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा, मैंने आपको question दिया था, उस question को ज़रूर attempt करिए, तो चलिए मिलते हैं अ